हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम फिर से एक बार Molarity का टॉपिक लेकर आए हैं। अक्सर ugc net में environmental science में इससे क्वेश्चंस हमेशा आते ही हैं और ये बहुत बार मोस्टली देखा गया कि Molarity से एक न एक क्वेश्चन जरूर रहता ही है। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग समझ लेते हैं कि Molarity है क्या। तो Molarity को हम लोग कैलकुलेट करने से पहले इसका एक फार्मूला देख लेते हैं। तो molarity equal to number of moles by volume in litre, यानी कि जितना नंबर ऑफ मोल्स है उनको हम जितना गिवन वॉल्यूम है उससे हम डिवाइड करेंगे तो हमारा Molarity निकल जाता है। और Molarity की एसआई यूनिट होती है मोल्स पर लीटर और मोलर। तो फर्स्ट में एक हम इससे क्वेश्चन देखते हैं। तो calculate the molarity when 3 moles of H C L are dissolved in 200 M L of water. तो सबसे पहले इसमें देखेंगे कि हमारा नंबर ऑफ मोल्स कितना दिया हुआ है। तो देखिए नंबर ऑफ मोल्स हमारे यहाँ पे 3 दिए हुए हैं, ठीक है, और वॉल्यूम हमें 200 एम एल में दिया हुआ है, 200 मिलीलीटर में दिया हुआ है। तो इसे हम लीटर में चेंज करेंगे तो 1000 से डिवाइड कर देंगे। तो Molarity इक्वल टू हो गई number of moles by volume in litre. Number of moles इसमें गिवन है 3, नंबर ऑफ मोल्स की जगह पर हमने 3 पुट कर दिया और वॉल्यूम की जगह पे 200, और 200 क्या है इसमें एम एल दिया हुआ है, तो एम एल को हम लीटर में चेंज करेंगे और लीटर में चेंज करने के लिए 1000 से डिवाइड करेंगे। तो three by two hundred into one thousand, इससे ज़ीरो ज़ीरो कैंसिल हो गए, 2 से 10 5 टाइम्स में कैंसिल होंगे और 5 को 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 15, यानी कि 15 हमारा Molarity निकलेगा, यानी 15 मोलर। इसके साथ यूनिट होती है मोलर, या तो आप, अ, अ, शॉर्ट में एम से डिनोट कर सकते हैं या मोल्स पर लीटर में आप इसको एक्सप्रेस कर सकते हैं। अब इसी से संबंधित एक दूसरे क्वेश्चन पे जाते हैं। देखिए सेकंड क्वेश्चन है हमारा कि calculate the molarity when 18 gram of NaOH is dissolved in 200 ml of water. तो सबसे पहले इसमें हम लोग क्या करेंगे कि नंबर ऑफ मोल्स कैलकुलेट करेंगे, क्योंकि Molarity में नंबर ऑफ मोल्स और वॉल्यूम हमें चाहिए, तो इसमें तो नंबर ऑफ मोल्स तो दिए हुए नहीं है, तो हमें क्या, क्या कैलकुलेट करना होगा कि नंबर ऑफ मोल्स कितने हैं। तो number of moles equal to given weight by molecular weight. Given weight देखिए यहाँ पे दिया हुआ है 18 ग्राम, ठीक है, और मॉलिक्यूलर वेट NaOH का होता है 40, और मॉलिक्यूलर वेट आप लोगों को सभी को पता है, हमने 11th में ही पढ़ा था कि मॉलिक्यूलर वेट कैसे निकालते हैं। अगर जिन्हें नहीं पता है तो हम नेक्स्ट लेक्चर में इसे कैलकुलेट करना भी सिखाएँगे, ठीक है, तो इसके लिए चिंता करने की कोई बात नहीं है। तो यहाँ पे देखिए number of moles equal to कितना हो जाएगा 18 बाई 40, इसको हम, अ, कैंसिल आउट करेंगे तो हमारा निकल के आएगा 90 बाई 20, ठीक है। अब कोई, अब 90 बाई 20 को इसी तरह भी रहने दीजिए। अब हम Molarity निकालते हैं, तो Molarity इक्वल टू क्या होगा, number of moles by volume in litre. Number of moles हमारे यहाँ, हमारे पास यहाँ पे है नाइन्टी, अ, नाइन बाई ट्वेंटी और डिवाइडेड बाय वॉल्यूम। अब वॉल्यूम यहाँ पे है 200। अब 200 क्या फिर से यहाँ पे एम एल में दिया हुआ है तो एम एल को हम लीटर में चेंज करेंगे और लीटर में चेंज करेंगे 1000 से डिवाइड करेंगे तो हमारा फाइनल आएगा nine by twenty into one thousand by two hundred. Zero zero cancel out हो, हो गया। टू से फिर टेन को हम कैंसिल करेंगे फाइव टाइम्स में और फाइव से फिर ट्वेंटी कैंसिल होगा फोर टाइम्स में, यानी आया हमारा नाइन बाई फोर। और नाइन बाई फोर को हम डिवाइड, नाइन को हम फोर से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आएगा निकल कर two point two five molar और मोल्स पर लीटर। तो इस तरह से क्वेश्चंस Molarity के UGC NET environmental science में अक्सर numerical में पूछे जाते हैं, तो प्लीज़ इस पर आप ध्यान दीजिए और हमारे चैनल्स को लाइक लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.